हेलो गाइज, मैं हूं पप्पू और आपको आसानी से दिख रहा होगा अनियमित गति। ओके गाइज, आपसे पूछा जा सकता है कि अनियमित गति क्या है, अनियमित गति किसे कहते हैं, अनियमित गति की परिभाषा क्या होती है। तो इस तरह के सवाल आपसे पूछा जाता है तो आप बिल्कुल डरिएगा भी नहीं। अगर आपसे पूछा जाता है कि अनियमित गति क्या है, अनियमित गति किसे कहते हैं, अनियमित गति क्या है, इससे आप क्या समझते हैं, अनियमित गति की परिभाषा क्या होती है, तो आप बिल्कुल डरिएगा मत। जो मैं बता रहा हूं वही आपको लिखकर आ जाना है, आपको आसानी से नंबर मिल जाएगा। ठीक है, यहां पर आपको दिख रहा होगा आसानी से अनियमित गति, जिसे इंग्लिश में कहते हैं random motion. ओके, यहां पर आप गौर कीजिए कि जब कोई वस्तु अपनी गति की दिशा को बार बार, जी हाँ साथियों, बार बार बदलती रहती है, तो इस प्रकार की गति को अनियमित गति कहते हैं, यानी इंग्लिश में कहें तो random motion कहते हैं। गाइस, यहां पर आप परिभाषा देख रहे हैं तो आपको आसानी से समझ में आ रहा है कि कोई भी वस्तु जो होगा वो अपनी गति को बार बार इधर उधर बदलते रहेगा अपनी दिशा को, तो वो जो गति होगा हमारा अनियमित गति होगा। एग्जाम्पल में मैंने यहाँ पर क्या लिख रखा है, ध्यान दीजिए। यहाँ पर आपको दिख रहा है पतंग की गति। जी हाँ, आपको दिख रहा होगा पतंग की गति, ये दिख रहा है पतंग की गति। हमारा जो पतंग होता है वो आसमान में उड़ता है, तो वो एक ही दिशा में नहीं उड़ता है, वो इधर उधर इधर उधर उड़ते रहता है, यानी वो दिशा को बार बार बदलती है। तो पतंग का जो गति होगा वो हमारा अनियमित गति हो जाएगा। ओके, और इसके बाद मैंने लिख रखा है फुटबॉल खिलाड़ी की गति। फुटबॉल खेलने वाले भी लोग होते हैं वो भी अपनी दिशा को बार बार बदलते रहते हैं, अपनी डायरेक्शन को बार बार चेंज करते रहते हैं, तो वो आप आसानी से समझ गए होंगे। ठीक है, तो पतंग की गति, फुटबॉल की, फुटबॉल खिलाड़ी की गति, चिड़िया की गति, मक्खी की गति, मच्छर की गति और तितली की गति, ये सभी के सभी जो आपको दिख रहे हैं ये सब के सब अनियमित गति के उदाहरण हैं। तो अनियमित गति आपको आया कि नहीं आया? आप अनियमित गति में एक चीज़ आसानी से ख्याल रखिए कि दिशा में बार बार चेंजिंग होगा, दिशा बार बार वो बदलेंगे, तो वो हमारा अनियमित गति हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर परिभाषा है और इसका उदाहरण यहाँ पर है। आशा करता हूँ कि आपको अनियमित गति आ गया होगा। ठीक है, मिलते हैं एक और नए दिन नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।